रावण की नाभि में जब तीर लगा और रावण मरने की तरफ बढ़ चला, गिर गया था ज़मीन पर, आखिरी सांसें चल रही थीं, तो भगवान राम ने अपने छोटे भाई लक्ष्मण को बुलाकर कहा कि बहुत विद्वान ब्राह्मण आखिरी सांसें ले रहा है, उससे जाकर कुछ ज्ञान की सुधा बूंदें ज़रूर ले लो। भगवान लक्ष्मण पहुंचे रावण के पास और कहा कि प्रभु ने कहा है कि आपसे मैं कुछ ज्ञान अर्जित कर लूं। तो बोले देखो, सबसे पहली बात तो यह है कि दुश्मन मरता हुआ भी क्यों ना हो, उसके करीब जाकर खड़ा नहीं होना चाहिए, वरना वो कब वार कर दे और कब तुम्हारी जान पर बनाए इसका कुछ ठीक नहीं, इसलिए सबसे पहले तो थोड़ा दूर रहकर बात करो। अब इसको आज के संदर्भ में समझने की कोशिश कीजिए। पूरी मानवता एक बहुत बड़ी जंग लग रही लड़ रही है, बहुत बड़ी लड़ाई लड़ रही है पूरी इंसानियत कोरोना के खिलाफ। और इसमें भी अगर आप देखें तो छोटी सी लापरवाही बहुत जानलेवा साबित हो सकती है। हमारी आदत है लेकिन रिस्क लेने की, ये समझने की कि नहीं उसको हो गया होगा मुझे नहीं होगा। अक्सर हम ये समझते हैं कि नहीं मेरे साथ ऐसा नहीं होगा। हर वो आदमी जिसके साथ वो दुर्घटना घटती है वो भी यही समझता था कि उसके साथ ऐसा नहीं होगा। अमेरिका में जब देखा गया कि बहुत सारे लोग वैक्सीनेटेड हैं अब, और कई मतलब 50% से ज़्यादा लोग ऐसे हैं जिनको डबल डोसेज लग चुकी हैं, तो धीरे धीरे छूट दी जानी शुरू की गई। कहा गया कि आप मास्क मत लगाइए, अगर आप ऐसी जगहों पर जा रहे हैं जहां भीड़ है तो भी आप मास्क के बगैर अगर वैक्सीनेशन हो चुका है तो वहां बैठ सकते हैं। वैज्ञानिक लगातार इस बारे में चेतावनी दे रहे थे कि ये अभी किया जाना ठीक नहीं होगा, अभी कुछ वक्त हमें रुकना चाहिए, देखना चाहिए कि वायरस का पैटर्न क्या है, अब वो क्या इस तरीके के वेरिएंट उसमें निकल कर सामने आते हैं क्या जो break through break through infection का कारण बने, जो डबल डोज को भी भेद कर लोगों को बीमार करने की क्षमता रखते हों। और ये डर, ये अंदेशा कुछ जगहों पर सच साबित हो रहा है। और इसीलिए पहले मैंने आपको रामायण काल की कथा सुनाई, राम के काल की। रामायण काल तो बाद का काल है, अगर आप देखें तो महर्षि वाल्मीकि का काल वही काल था जब भगवान राम थे, लेकिन उसके बाद जब रामचरितमानस लिखी गई तो बहुत बाद में लिखी गई। लेकिन जो मैं कह रहा था वो ये कि अगर रामायण की उस घटनाक्रम के बारे में मैंने अभी यहाँ उसका जिक्र किया और उसके बाद मैं आपको ये बता रहा हूँ कि अमेरिका में कैसी छूट दी गई, वो हिंदुस्तान के संदर्भ में कैसे लागू है वो ये आप समझ लीजिए कि हम इस समय निश्चिंत हैं। कितने निश्चिंत कि आप टेलीविज़न पर देख रहे होंगे, पहाड़ों पर जाकर छुट्टियां मनाने का सिलसिला जारी है, लोग बेखौफ, बगैर मास्क लगाए, बगैर डिस्टेंसिंग का ख्याल रखे, हैंड हाइजीन का ख्याल रखे, आपस में घुल मिल रहे हैं, ये समझते हुए कि कोरोना निकल गया, बीते कल की बात हो गई।
प्लस ह्यूमन माइंड इस तरह से ट्रेंड होता है कि वो वो खबरें सुनना चाहता है, वो खबरें देखता है जिसके लिए वो ख्वाहिश रखता है। इसलिए जहाँ कहीं से भी ये बात आ रही है कि नहीं थर्ड वेव उतनी ख़तरनाक नहीं होगी क्योंकि ज़्यादातर लोग इन्फेक्ट हो चुके हैं, ज़्यादातर लोगों को अब पहले से पहले के मुकाबले ज़्यादा लोगों को टीका लग चुका है, तो वो लोग जो लापरवाही में भरोसा रखते हैं वो इन बातों का खुद को हवाला देकर खुद को लापरवाही की तरफ प्रेरित कर रहे हैं। जबकि हकीकत ये है कि लॉस एंजलिस, आप जानते हैं अमेरिका की एक काउंटी, वहाँ का एक राज्य, वहाँ पर अब ये तय किया गया है, पहले मास्क को लेकर छूट दी गई थी कि जो लोग वैक्सीनेट हो चुके हैं वो सार्वजनिक जगहों पर मास्क के बगैर भी जा सकते हैं, लेकिन अब गुरुवार को वहाँ पर फिर से ऑर्डर्स निकाले गए हैं कि मास्क पहनना अनिवार्य है। जब आप सार्वजनिक स्थानों पर जाएं, जब आप दफ्तरों में जाएं, जब आप सार्वजनिक प्रतिष्ठानों में जाएं तो मास्क ज़रूर लगाएं, बेशक बेशक आप वैक्सीनेटेड हों। इसके पीछे की वजह यही है कि वहाँ ये समझा जा रहा है कि इस दीवार को भेद कर भी इन्फेक्शन हो रहे हैं। लॉस एंजलिस में 15 जून को जब व्यावसायिक गतिविधियों को छूट दी गई तब 200 के आसपास केसेस थे और आज ये बढ़कर लगभग एक महीने बाद 1600 से ज़्यादा केसेस हो चुके हैं। केसेस में लगातार इजाफा देखने को मिल रहा है। 700 गुना से ज़्यादा जब केसेस में उछाल देखने को मिला है तो वहाँ ये कहा जा रहा है कि खुद को वैक्सीनेट कराइए, क्योंकि वहाँ की बहुत सारी आबादी ऐसी है जिसने खुद को वैक्सीनेट नहीं कराया है और बीमार होने वालों में ज़्यादातर वैसे ही लोग हैं जिन्होंने वैक्सीनेशन पर ध्यान नहीं दिया। उनको कहा जा रहा है जल्दी खुद को वैक्सीनेट कराइए और जो लोग वैक्सीनेट हो चुके हैं उनसे कहा जा रहा है मास्क पहनिए। पता नहीं अजीब सी हमारी प्रवृत्ति है। शायद हमको अगर ये कहा जाता ना कि मास्क मत लगाइएगा, जो आदमी मास्क लगाते दिखेगा उसको हम पकड़ लेंगे, तो शायद हम मास्क लगाते। अगर हमको ये कहा जाता कि जो आदमी सीट बेल्ट लगाएगा, आपकी गाड़ी में सीट बेल्ट है लेकिन उसे लगाइएगा मत, तो शायद हम लगाते। पता नहीं अजीब नेचर है हमारा, लेकिन अब इसको बदलने की बारी आ गई। लेकिन फिर वही एक शेर आपकी नज़र है, मैंने ही लिखा है, पसंद आए तो कमेंट्स में बताइएगा। करेंगे अब ना खता सोचा कई बार मगर, करेंगे अब ना खता सोचा कई बार मगर, खता मतलब गलती, करेंगे अब ना खता सोचा कई बार मगर, खताएं होती गईं सोच बदस्तूर रही। इसी सोच को बदलने का वक्त है। अभी कोरोना के ख़िलाफ़ अपनी तलवार और ढाल दोनों ही रखने का वक्त नहीं है। लड़ाई अभी लंबी है। कैमरे में अपने सहयोगी अजय सिंह और डिजिटल विंग की अपनी सहयोगी दिव्या के साथ दिनेश को बातें विशेष के इस अंक में इजाज़त दीजिए।